मेरे लिए ये बड़ी प्रसन्नता की बात है कि पुनः एक बार Jansarokarmanchtonk राजस्थान से अपनी एक प्रस्तुति कर रहा हूँ। इसके पहले हम किसी विषय को लेकर अपनी प्रस्तुति करते रहे हैं, लेकिन आज थोड़ा उससे अलग हट करके मैं अपनी एक लंबी कविता का पाठ कर रहा हूँ। ये लंबी कविता पिछले वर्ष कोरोना के दौरान लिखी गई, जो कि कोरोना पर ही केंद्रित कविता है। कोरोना पर केंद्रित यह लंबी कविता है जिसका शीर्षक है आ, रुकी हुई पृथ्वी। पृथ्वी कभी रुकती तो नहीं है, लेकिन अगर आ, मानव जाति पर कोई ऐसा संकट आ जाए जिसे पूरी मनुष्यता ही प्रश्न के दायरे में आ जाए या मनुष्यता पर ही प्रश्न खड़ा हो जाए, तो एक कह सकते हैं कि व्यंजना के अर्थ में हम उसको कह सकते हैं कि पृथ्वी रुकते न हुए भी शायद रुक सी गई है। तो उसी को, उसी व्यंजना को अर्थ देते हुए हमने यह लंबी कविता लिखी जिसका शीर्षक है रुकी हुई पृथ्वी। कोरोना पर केंद्रित यह लंबी कविता। और आइए अब हम इस लंबी कविता का पाठ आरंभ कर रहे हैं, रुकी हुई पृथ्वी कविता का। आप देखें, इसको हमने करीब करीब 10 खंडों में विभाजित किया है इस लंबी कविता को, जिसको हमने आंसू एक, आंसू दो, आंसू तीन, इस तरह से 10 खंडों में इस कविता को विभाजित किया है। आंसू एक, इसका पाठ हम आपके बीच में कर रहे हैं। रुकी हुई पृथ्वी लंबी कविता का पहला खंड है आंसू एक। आइए देखते हैं ये कविता। पहला खंड, तुम्हारी हवस की जंजीरों में बंधी हुई पृथ्वी के, तुम्हारी हवस की जंजीरों में बंधी हुई पृथ्वी के लाखों जीवों में मैं एक गुलाम। इसके बारे में पहले से बता दें कि जीव हमसे कुछ कहना चाह रहे हैं। इस पहले खंड में जीव को जुबान मिली है जो कि हमसे कुछ कहना चाह रहे हैं और जो हम सुनना नहीं चाहते हैं, लेकिन कहना उनका भी अधिकार है, जिस तरह से हमें कहना अधिकार के रूप में हासिल है। तुम्हारी हवस की जंजीरों में बंधी हुई पृथ्वी के लाखों जीवों में मैं एक गुलाम।
रीढ़ विहीन हूँ इस कदर कि जीता हूँ इंच दर इंच युद्ध की तरह। मामूली कुछ इस कदर कि तिनका भी वजनदार। जीव कहता है, मामूली कुछ इस कदर कि तिनका भी वजनदार। आपकी तरह नहीं है मेरी आँखें। इनकार की धार से भरी हुई, अन्याय के विरुद्ध खौलते क्रोध से लबरेज, किसी की आँखों में लपलपाती हिंसा को फांप लेने वाली, कांटों की नोक जैसी हमारी आँखें, हर कदम पर जान बचाने की बुझती उम्मीद है। तुम्हें क्या मिल जाता है मेरी मासूमियत को कुचल कर? तुम क्या पा लेते हो हमारी बेखासियत से खेल कर? गुलामी के मारे हुए हम जीवों को मारकर तुमने अपनी हैवानियत की हमेशा पटकथा लिखी। तुम्हारी जीव के खून के स्वाद के आगे जीव कहता है कि तुम्हारी जीव की खूनी स्वाद के आगे धरती की हर आग बेहद मामूली है। तुम्हारी दुनिया में वह कान ही नहीं जो पलकों में कांपती लाखों जीवों की आह सुन जाए। तुम्हारी तरक्की के भूगोल पर आज तक वह अदालत बनी ही नहीं जो तुम्हारी भूख की ज्वाला में झुलसती हमारी गुमनाम आत्महत्याओं के साथ न्याय कर सके। वुहान, अब यह नाम ऐसा है जो चीन से निकल कर आया, जहाँ से कोरोना महामारी फैली। वुहान तो पृथ्वी के नक्शे भर के लिए बदनाम हो गया। जरा बताओ, इस धरती पर कहाँ नहीं है वुहान? कहाँ नहीं सजती है हमारे टपकते खून, मांस और कटी हुई हड्डियों की मंडियाँ? किस देश के इंसानों की जीभ पर ज्वार की तरह नहीं चढ़ता मेरे ताज़ा खून का नशा? जिसके मांस के स्वाद ने तुम्हारे विवेक की चमक को भोथरा कर दिया, उन्हीं मछलियों ने करोड़ों वर्षों तक पानी के विरुद्ध चलने का युद्ध करके तुम्हारे होने की असंभव कल्पना को समूचे ब्रह्मांड में संभव कर दिया। आज ये सत्य है, वैज्ञानिक सत्य है कि मछली से मनुष्य का जन्म हुआ है। बंदर उसके बीच में आते हैं, नर वानर बीच में आते हैं, लेकिन जो आदिम से आदिम स्रोत है वह मछली है मनुष्य के जन्म के लिए। मछली की पीड़ा।
पानी के विरुद्ध चलने का युद्ध करके तुम्हारे होने की असंभव कल्पना को समूचे ब्रह्मांड में संभव कर दिया। जब उन्हें काटते हो, क्या खुद नहीं कट जाते? उन्हें भूनते वक्त क्या अपनी कृतज्ञता नहीं भून खाते? जब ज़िंदा छीलते हो उन्हें, अर्थात मछली को, जब ज़िंदा छीलते हो उन्हें, क्या अपनी जड़ों के हत्यारे नहीं सिद्ध होते? उठाओ, मुझे अपनी नज़रों में बुलाओ। अपने आदमी की समूची संभावना के साथ गिरा लो जरा आँखों से अक्षम्य गलतियाँ कि मेरी अकाल मृत्यु के खिलाफ अब तक गूँगे क्यों रहे? आंसुओं में रची बसी मेरी आँखों के समुद्र में झांको। आंसुओं में रची बसी मेरी आँखों के समुद्र में झांको। तुम्हारे वजूद से बहुत पहले तुम्हारा वजूद, तुम्हारे वजूद से बहुत पहले तुम्हारा वजूद पवित्र बीज की तरह अंकुरित होता हुआ नज़र आएगा। ये है आँसू एक, जिसका पाठ हमने किया। अब आप देखिए आँसू दो, उसी कड़ी में रुकी हुई पृथ्वी लंबी कविता का दूसरा खंड, आँसू दो। ये एक दूसरा प्रसंग है जहाँ पर शहर छोड़ करके एक बच्ची अपनी माँ के साथ, एक चार पाँच साल की बच्ची अपनी माँ के साथ शहर छोड़ करके गाँव की ओर जा रही है, शहर छोड़कर भाग रहे हैं बच्ची और उसकी माँ। वो प्रसंग है इस दूसरे खंड में। माई, अभी और कितनी दूर जाना है? माई कहती है, बेटा उठो, रुक रुक कर बैठ मत जाओ, यह शहर छोड़कर अपने गाँव को चलना है। हम आज अपने देश में परदेसी बन गए हैं। हे माई, अपने गाँव जाना है हमें, वो तो बहुत दूर है। हम छोटे छोटे पांव से कैसे चलेंगे? उठो बेटा उठो, थकना मना है लाला। अच्छा माँ चलो, हम भी पीछे पीछे चलते हैं। जब हम थक जाएँगे तो अपनी गोद में उठाओगी ना माँ? हाँ बेटा हाँ। माई, दिल्ली शहर तो हम पार हो गए हैं ना, अपना गाँव चनरपुर कब आएगा? सुबह से शाम हो गई चलते चलते, करेजा पोढ़ रखना लाल, हमारा गाँव अभी बहुत दूर है। इस संवादात्मक शैली में दूसरा खंड है। दोनों संवाद कर रहे हैं, बेटा और माँ। हे माँ, हमारे दोनों पैर पाका हो गए हैं, तनिक अपनी गोद में ले लो न माँ। आओ अपनी गोद में उठा लूँ। अच्छा रहने दो माँ, तुम भी थक गई होगी। बेटा लो, हमारी उंगली पकड़ लो। ये क्या मुन्ना, तुम बेहोश क्यों हो रहे हो? माँ, हमको रास्ता एक भी कदम नहीं सूझ रहा, कैसे चलूं?
पेट में जैसे चूल्हे की लपट फैल गई हो, तुम्हारे पाँव गिरता हूँ माई, चलने को मत कहो। किशन बेटा, थोड़ा हिम्मत करो, कल भोर होते होते, माई, माँ माँ। क्या हुआ बेटा, कहो मेरे लाल, हमारे हीरे को क्या हो गया विधाता, इसकी बोली बंद क्यों हो गई? कहने की आवश्यकता नहीं कि वो बेटा रास्ते में ही मर जाता है। कोरोना महामारी के दौरान ऐसे न जाने कितने बच्चे काल कलवित हो गए। अब इसके बाद कोरोना महामारी के दौरान कुछ ऐसी घटनाएँ हुई जहाँ पर बेटे अपने माँ को कंधे पर लाद कर शहर से गाँव की ओर भाग रहे हैं। उन्हीं में से एक दृश्य है जो कि तीसरे खंड में प्रस्तुत किया गया है। आँसू तीन। देखिए, मेरे बचपन की हिफाजत में बहे हुए पिता के बूंद बूंद पसीने का हक अदा करते हैं। मेरे बचपन की हिफाजत में बहे हुए पिता के बूंद बूंद पसीने का हक अदा करते हैं। संघर्ष पथ पर बढ़ते हुए कदम कदम पर मेरे कदम। ना उम्मीदी के खिलाफ ऐसा बल खाता संकल्प पहले कभी नहीं उठा। साहस की अनजानी बिजली रोम रोम में पहले कभी नहीं चमकी। सारी ताकत निःशेष कर देने की आग पहले कभी नहीं उठी। हर मुश्किल से दो दो हाथ करने की लत पहले कभी नहीं पड़ी। चुनौतियों से मात न खाने की जिद के आगे निगाहें भूल गई हैं नींद का स्वाद। बुजुर्गियत में टूटकर बच्चा बन गए पिता को। बुजुर्गियत में टूटकर बच्चा बन गए पिता को कंधों पर उठाने के बाद पिता होने का आकाशी एहसास पहले कभी नहीं। कितना निरर्थक था अपने लिए जीकर जीवित कहलाने का भ्रम। कितना निरर्थक था अपने लिए जी, अपने लिए जीकर जीवित कहलाने का भ्रम। कितनी कायरता छिपी थी केवल अपनी परेशानियों के खिलाफ लड़ने में। यह भी कैसी जीत है हार खाए हुए को बचाने की जिद में बार बार हार जाना। भयातुर पलकों में ठहरे हुए आंसुओं को अपनी ऋणी निगाहों से पी जाना। कांटों की तरह हृदय को छेदती भूख की मार खाकर पेट का कोना कोना पाका हो चुका तो क्या? अन्नदायी धरती को शरीर अर्पित करने का लबालब स्वाभिमान बहुत बाकी है। फिजाओं में मौत के सन्नाटे हैं तो क्या? रास्ते के फासले युद्ध के मैदान हैं तो क्या? शरीर के सिवा अपना कुछ भी नहीं तो क्या? अमृत की तरह हृदय में चूता हुआ पिता को बचा लेने का एक अलौकिक संतोष है।
नंगे पांवों से अनजान दूरियों का साक्षात्कार करते हुए हमने जाना कि दूसरों के बल पर खड़े होने का गर्व पालना कितनी दयनीय कायरता है। हमने जाना कि दूसरों के बल पर खड़े होने का गर्व पालना कितनी दयनीय कायरता है। गैरों की सोच के आगे अपने विवेक की गिरवी मत रखना। अपनी संभावनाओं पर पूर्ण विराम है। ज़िंदा कहलाने का अर्थ यदि अपना खून पसीने की तरह गिरे तो हरे हरे घाव भर उठे हज़ारों हज़ार के। यदि पाँव दराव से भर जाएँ तो हमारी थकान के बूते फिर जान फिर जान आ जाए थकी मादी दुनिया की शरीर में। कविताएँ जो लंबी होती हैं अक्सर वो तनाव पैदा करती हैं। इसीलिए बीच बीच में इसको खंड में हमने बांटा है और अब इस लंबी कविता का चौथा खंड है, आँसू चार। आँसू चार। मैं सुन क्यों नहीं पा रहा तुम्हारी रोम से, रोम रोम से उठती पराजय की आह? मैं सुन क्यों नहीं पा रहा तुम्हारी रोम रोम से उठती पराजय की आह? जिसे सुनने लायक कान वालों ने हमेशा अनसुना किया। मैं देख क्यों नहीं पा रहा तुम्हारे हृदय के अदृश्य मैदान से बहता हुआ अथाह अपमान का दरिया, जो हिमनद की तरह युगों युगों से जमा है। तुम्हारी हिम्मत को पृथ्वी कहूँ या हिमालय, जिसने सहा है हमारी घृणा का युद्ध अनंत वर्षों तक, जो इंच भर भी कभी विचलित न हुआ अपनी आकाश धर्मा मनुष्यता के शिखरत्व से। तुम्हारी फटी बिवाइयों की असीम गहराई में उतरने का साहस मेरी सौंदर्य परस्त कायर आँखों में कहा। पांवों की एक एक दरार हमारे हृदय पर खींचे हुए अमर पाठ की तरह है। अब जाकर पर्दा उठा अपनी आँखों से, हाड़ मांस में सिमटा हुआ स्वर्णिम पर्वत किसे कहते हैं? सिर्फ़ सुंदरता में सौंदर्य को देखना कितना अक्षम्य अपराध है निगाहों का। सिर्फ़ सुंदरता में, सिर्फ़ सुंदरता में सौंदर्य को देखना कितना अक्षम्य अपराध है निगाहों का। मामूली कदकाठी के ढांचे को मामूली कहने के पहले हमारी जिहवा सौ बार कट क्यों नहीं जाती? तुम्हारी अटपटी हथेलियों की लौह आभा में तीनों ऋतुओं से भरने का ताव नृत्य करता है। घिस घिस कर काठ हो गई तुम्हारी अंगुलियाँ घोषणा करती हैं मानव जात की हिफाजत में कतरा कतरा खून बहाने की।
हमें हमारे बहरेपन की खुलेआम घोषणा करने दो, पछताने दो, सिर पीटने दो, पछाड़ खाने दो। तुम अथाह समर्पण से लबरेज होकर भी इतिहास के पन्नों में सम्राट कहलाने से रह गए। और आज भी ऐसी तानाशाही पन्नों को पढ़ने से इनकार न करने वाली मुर्दा आँखें ढोता हुआ जी रहा हूँ। इस खंड में एक आत्मधिकार का भाव है। उन लोगों को देखने के बाद जो कोरोना महामारी के दौरान संघर्ष की भट्टी में तप गए। अब अगला जो खंड है वो है आँसू पाँच। आँसू पाँच। देखिए, कब रुके हैं मेरे पाँव हिम्मत सोख लेने वाले फासले पार करने के बावजूद? कब रुके हैं मेरे पाँव हिम्मत सोख लेने वाले फासले पार करने पर जाने के बावजूद? आज मेरी माँ के दूध और कदम कदम पर नाचती चुनौती के बीच आर पार की लड़ाई है। व्यर्थ नहीं जाने दूँगी नसों में बहते हुए दूध का कर्ज। मेरे नन्हे नन्हे पांव, मेरे नन्हे नन्हे नंगे पांव भांप लेते हैं कठिन वक्त की आहट। पढ़ लेती हैं मेरी आँखें चेहरे पर पैदरा बद, पैतरा बदलती हुई शैतानियत। पैर की अंगुलियों ने युद्ध में लड़ते हुए हार न मानने वाले सैनिकों का कर्तव्य सीख निभाया है। दर्द खाए मेरे पैरों को फ़र्क नहीं पड़ता, सामने तपती हुई धरती है या पिघले हुए लोहे का दरिया। आग चाहे संकट की हो या पेट की, लड़ने की हुनर बचपन से मिली है। पढ़ो पढ़ो मेरे धुआँ धुआँ चेहरे पर चुप्पी की जमी हुई अनगिनत परतें। किसी महामारी ने नहीं, भुखमरी के माया जाल ने आत्मा को बेतरह गूँगा कर दिया। छुओ मेरा लड़ने वाला शरीर, सुनाई देंगी मासूम अरमानों की राख बनती हुई चीखें। मेरी सांसों की आदत बन चुकी है हताशा के सकरे कुएँ में गिरते चले जाना। हमारा जन्म नियति है बचपन से सारा बचपन छिन जाने की। यह एक बच्चे की आत्मकथा है एक प्रकार से। ये खंड एक छोटे से बच्चे की आत्मकथा जो नंगे पाँव सड़कों पर चलती चली जा रही थी कोरोना पीरियड के दौरान। हमारा जन्म नियति है बचपन से सारा बचपन छिन जाने की। हमारा बिटिया होना पछाड़ खाती गवाही है, जिसकी सुनवाई के लिए शिशुवत अदालत बनी ही नहीं। हमारा नाम तो बस अपने मासूम आंसुओं में डूबकर मर जाने के काम आता है। तो ये बच्ची की आत्मकथा है। यह खंड आँसू पाँच, अब आँसू छह, जरा देखिए।
हमारे पसीने का स्वाद माटी के रस से मिलता जुलता है। हमारे पसीने का स्वाद माटी के रस से मिलता जुलता है। नग्न, निर्भय, धुरिया पाँव से ज़मीन से एकाकार स्वर्ग का सुख लूटते हैं। घूमती हुई पृथ्वी से मिला है एक एक दिन। घूमती हुई पृथ्वी से मिला एक एक दिन युद्ध के चक्रव्यूह की तरह हमारी आँखों में घूमता है। धधक कर बुझ चुके लोहे का ताव रूपक है हमारी चमड़ी का। पहेली बनकर सपनों में नाचती अन्न की माया के आगे किसी महामारी की क्या औकात। दुश्वारियों से आँखें मिलाने की सनक धड़कनों की जगह ले चुकी है। बाहर से कई गुना ज़्यादा भीतर खड़े दरख्त हौसला देते हैं अकेलेपन को। बाहर से कई गुना ज़्यादा भीतर खड़े दरख्त हौसला देते हैं अकेलेपन को। हार खाए शरीर की अपराजेय आदत के सिवाय कौन है मेरा मित्र? चुनौतियों से पीठ दिखाने की कायरता के सिवा कौन है मेरा शत्रु? अलौकिक सुगंध की तरह आत्मा में फैली पृथ्वी की ममता से बढ़कर कौन सा आशीर्वाद है जीवन में? माँ की माँ की, माँ से बढ़कर पृथ्वी की गोद के सिवाय और कौन सी पूंजी है पृथ्वी पर? पुनः ध्यान दें, माँ की माँ की, माँ से बढ़कर पृथ्वी गो पृथ्वी गोंद, पृथ्वी की गोद के सिवाय और कौन सी पूंजी है पृथ्वी पर? जीवन जैसी पहली से बढ़कर जीवन में कोई पहेली नहीं। न भूख, न भय, न पराजय, न ही पास आती हुई मौत की आहट। शरीर होगा तुम्हारे लिए रोब जमाने का हथियार, हमारे लिए तो सौदा है। कायनात से एक सांस, एक एक सांस खरीदने का, बुझते दिए की तरह आँसू में टिमटिमाती हमारी सपाट खुशियों का रहस्य हर दिन पसीना सुखाने के सुख में छिपा है। जब तक ज़िंदा हैं, खुद को बांटते हैं। जब मर जाते हैं, समय या असमय, फिर किसी शरीर में आकार लेने के लिए मिट्टी की गोद में निराकार हो जाते हैं। तो ये है छह खंड। अब इसका, इस लंबी कविता का सातवां खंड भी आपके बीच में प्रस्तुत कर रहा हूँ मैं। देखिए अलग अलग भाव हैं अलग अलग चेहरे हैं अलग अलग चरित्र हैं और अलग अलग संघर्ष हैं। कोरोना महामारी को एक कविता या एक लंबी कविता में समेटा नहीं जा सकता। इसीलिए हमने कुछ दृश्यों के चुनाव किए हैं और उन्हीं दृश्यों को इन अलग अलग खंडों में विभाजित किया है। तो अब देखिए, इस लंबी कविता का सातवां खंड, आँसू सात।
कर्ज उतारना भी अपूर्व अवसर है। कर्ज उतारना भी अपूर्व अवसर है माँ की सदा नीरा ममता के प्रति। आखिर सिद्ध कर देना है हमारे वजूद की जड़ों को सींचती दूध की एक एक बूंद की कीमत कितनी अद्वितीय है। माँ जब हंसती है, दिशाओं से आशीष झरता है। माँ जब हंसती है, दिशाओं से आशीष झरता है हृदय की तलहटी में। जब रोती है, मौन में डूबकर समय जम जाता है हड्डियों में। एक धिक्कार उठ खड़ा होता है आत्मा के कोने कोने। सबसे कीमती बोझ है माँ को कंधों पर उठाने का बोझ। सबसे कीमती बोझ है माँ को कंधों पर उठाने का बोझ। सबसे अनोखा एहसास है माँ के लिए भर आंखों माँ हो जाना। माँ के लिए अपने दोनों कंधे झुका लेना कोई मामूली सिद्धि नहीं। माँ के शिखर जई कद को पलकों में सुमिरने से बढ़कर कौन सी ईश्वरीय सिद्धि है जीवन में? शरीर के कोने कोने में माँ का ऋण उद्दाम बाढ़ की तरह मचलता है सीमाएं तोड़कर। माँ का पसीनाई कद आत्मसात करते ही नसों में बिजली दौड़ जाती है। माँ के स्पर्श का निर्वाण सुख चित्त में चूते ही रोम रोम में महाप्राण भर उठा। महामारी के सन्नाटे की मृत्यु माया धुआं बनकर उड़ गई। सामने सीना तान कर फैली हुई दूरियां पवित्र चुनौतियों में तब्दील हो गई। मां के बेबस कदमों को देखकर संकल्प पैतरा बदलता है सिर से पांव के बीच। मां के नाम पर उठे हुए कदम कभी लड़खड़ा न जाएं। झुर्रियों में खोई हुई मां की शिशुनुमा आंखें हृदय के क्षितिज में कभी डूबने न पाएं। आंसुओं में उमड़ती मचलती ममता का छंद रचने की जिद कभी घटने न पाए। पुनः ध्यान दें, आंसुओं में उमड़ती मचलती ममता का छंद रचने की जिद कभी घटने न पाए। मां है तो यकीनन एक और धरती जीवित है। तो ये सात खंड हैं इस लंबी कविता के, और इसका समापन आप देखें। इन सात खंडों के बाद आठवां जो खंड है ये इसका समापन खंड है इस लंबी कविता का। देखिए, हमारी होशियारी के पैतरा बदलने के सिवाय, हमारी होशियारी के पैतरा बदलने के सिवाय बदला तो कुछ भी नहीं। हम जहां से शुरू करते हैं घूम कर वहीं आ जाते हैं। आगे जाने का भ्रम पाले। महामारी हमें मौत दे सकती है, मगर नहीं मार सकती हमारा कठकरेजपन, नहीं खत्म कर सकती सौ पर्दों में छिपा हमारा शातिर दिमाग। हमारी सतरंगी कल्पना को मार पाना किसी भी महामारी के वश में नहीं।
कुछ हासिल न करते हुए भी सब कुछ जीत लेने का दम्भ पाले हुए हम जुआरी हैं। मृत्यु की दहशत से वीरान सड़क दर सड़क से हमने कोई सबक नहीं सीखा। नदियों के जल में लौटता सोनापन हमारे मन की कालिमा को धोने में नाकामयाब ही रहा। हम फिर से छीनेंगे नदियों का भविष्य। हम फिर से छीनेंगे नदियों का भविष्य। हम फिर से सजाएँगे सदाबहार जंगलों की चिताएँ। आकाश में आकाशपन फिर लौट आया तो क्या? हम फिर से छीन लेंगे उसका भुवन मोहिनी रंग। हम पाट देंगे आसमान अपने रंग भेद से। धरती दौड़ती है तो दौड़े। अब अवाक कर देने वाली न, अब अवाक कर देने वाला नहीं होगा उसकी चूनर का रंग। अब हमारी आँखों को कहाँ नसीब होंगी सोलहो श्रृंगार करके नृत्य करने की पृथ्वी की अदा। हम पृथ्वी से उसका बसंत छीनने वाले बुद्धिमान प्राणी हैं। इस पूरी कविता का एक केंद्रीय बिंदु है कि हम पृथ्वी से उसका बसंत छीनने वाले बुद्धिमान प्राणी हैं। हमें क्या फ़र्क पड़ता है हमारे जैसे शरीर मिटते हैं रोज रोज इससे क्या अंतर आता है हमारी कल की और आज की मोटी चमड़ी में? अपने सिवाय किसी और के लिए भी जीने की तड़प आत्मा में कब उठी? वुहान फैलता जा रहा है। वुहान फैलता जा रहा है। नए नए वुहान खड़े हो रहे हैं रोज रोज। कहना मुश्किल होगा, कहाँ नहीं है वुहान। ताज़ा मांस की मंडियाँ गुलजार उठी हैं फिर से। फिर से हमारी अवैध भूख के निशाने पर हैं जीव। महामारियों को पालने की लत पहले भी थी, आज भी है और कल भी शायद रहे। हम जब भी कोई शिखर छूते हैं, उसी वक्त अपने भीतर नीचे भी गिर रहे होते हैं। बेलगाम बेलगाम बेलगाम। तो इसी के साथ आज की एक लंबी कविता का पाठ संपन्न होता है, जो कि कोरोना महामारी पर केंद्रित था। ये कविता एक प्रकार से चिंता है, दुख है, पीड़ा है, पछतावा है और सजगता देने की एक कोशिश भी है। और अगर आपके पास समय हो तो थोड़ा धैर्य से समय निकाल करके आप इस कविता को सुनेंगे तो शायद कुछ चीज़ यहाँ से निकल पाएगी। और इसी के साथ मैं देवेंद्र जी का और जन सरोकार मंच का धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने लंबी कविता के पाठ के लिए आमंत्रित किया और मेरे लिए भी यह बहुत सुखद अवसर और क्षण है। बहुत बहुत धन्यवाद देवेंद्र जी, जन सरोकार मंच।